गोकरन आत्मलिंग गोकरन में आत्मलिंग की कहानी पौरानिक कथाओ और धार्मिक महत्व का एक आकर्शक मिश्रन है यह हिंदू परमपराओं में नहीत है और भगवान शिव से जुड़ा हुआ है आत्मलिंग एक पवित्र शिवलिंग है जो भगवान शिव का प्रतिनिधित्व करता है इसके इर्दगिर्द की कथा लंका के राक्षस राजा रावन से जुड़ी हुई है जो प्रमूख हिंदी महावकाव्य में से एक रामायन में एक केंद्रिय पात्र है आत्मलिंग की खोज पौरानिक कथा के अनुसार रावन जो शिव का एक भग था अपार शक्ति और अमरता प्राप्त करना चाहता था उसने भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए घोर तपस्या की उसकी भक्ति से प्रसन्न होकर शिव रावन के सामने प्रकट हुए और उसे आत्मलिंग प्रदान किया शिव ने रावन को बताया कि आत्मलिंग अत्यन्त शक्तिशाली है और उसे उसके गंतव्य तक मतलब वस्तान जा हम पहुचना चाहते है वहाँ पहुचने से पहले जमीन पर नहीं रखा जा सकता अन्यता आत्मलिंग वही स्तापित हो जाएगा गनेश की चाल जब रावन आत्मलिंगो को लंका वापस ले जा रहा था तो देवताओं ने लिंग की अपार शक्ति से भैवीत होकर हश्तशेप करने का फैसला किया उन्होंने भगवान गनेश को भेजा उन्होंने एक ब्राहमन लड़के का रूप धारन किया गनेश रावन के पास गए और उनसे एक पल के लिए लिंग सौपने के लिए कहा ताकि वे इसे रावन के अनुष्ठान करते समय जमीन पर रख सके रावन हाला की सतर्क था लेकिन गनेश के अनुरोद पर सहमत हो गया जैसे ही गनेश ने आत्मलिंग प्राप्त किया उसने इसे एक स्तान पर जमीन पर रख दिया जिसे बाद में गोकर्न के नाम से जाना गया रावन द्वारा आत्मलिंग को वापस लाने के प्रयासों के बावजूद यह जमीन में मजबूती के साथ स्तापित था गोकर्न का महत्व यह महसूस करते हुए कि आत्मलिंग अब गोकर्न में स्तापित है रावन निराश हो गया लेकिन उसने भगवान शिव की शक्ति को स्विकार किया जिस स्ताण पर आत्मलिंग स्तापित किया गया था वह एक पूजनियत तीर स्तल बन गया गोकर्ण में महाबलेश्वर मंदिर में आत्मलिंगव स्तित है जो इसे हिंदूओं के लिए एक महत्वपूर्ण धार्मिक सल बनाता है महाबलेश्वर मंदिर गोकर्ण में महाबलेश्वर मंदिर भगवान शिव को समर्पित सबसे महत्वपूर्ण मंदिरों में से एक है मंदिर में स्तापित देवता को महाबलेश्वर कहा जाता है जिसका अर्थ है महान शक्ती यह मंदिर अपनी पारंपरिक दक्षिन भारतिय वास्तुकला और एतिहासिक महत्व के लिए जाना जाता है तीर्थियात्री विशेश रूप से महाशिवरात्री के प्रमूख हिंदू त्योहार के दौरान प्रात्ना करने और आशिर्वाद लेने के लिए मंदिर आते है आध्यात्मिक और सांस्कृतिक प्रभाव आत्मलिंग की कहानी भगवान शिव की शक्ती और प्रभाव को उजागर करती है और पौरानिक कथाओ और धार्मिक अभ्यास के प्रतिक्षचेदन को दर्शाती है अपने पवित्र आत्मलिंग के साथ गोकर्न हिंदू भक्ती में एक वशेश स्तान रखता है और मंदिर में हर साल बड़ी संख्या में तीर्थियात्री और परियटक आते है कि उदंती भक्ती डैविय हस्तशेप और अपने देवताओं का सम्मान करने की चाहा रखने वाले उपासकों के सामने आने वाले चुनोतियों के विश्यों को भी रिखांकित करती है यह सम्रुद्ध पौरानिक कता मंदिर के एतिहासिक महत्व के साथ मिलकर हिंदु धार्मिक परंपराओं और प्रताओं को समझने के लिए गोकर्ण को एक महत्वपूर्नस्तान बनाती है